Hello friends, welcome to India education hub. आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं the solar system, मतलब सौरमंडल। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है C H S students के लिए जो क्लास सिक्स, नाइन और इलेवेंथ की तैयारी करना चाहते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सौर्य का मतलब होता है सूर्य, और आज हम इसके परिवार के बारे में पढ़ेंगे। सूर्य के परिवार में ग्रह, उपग्रह, ये सभी आते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हमारे ब्रह्मांड में कई सारी गैलेक्सी हैं, जिसे कि आप आकाशगंगा के नाम से जानते होंगे, और उन सभी गैलेक्सी में कई सारे तारे हैं, ग्रह हैं, उपग्रह हैं, पिंड हैं, ये सभी आप जानते होंगे, जिसे कि सेलेस्टियल बॉडी कहा जाता है। उन्हीं में से आज हम पढ़ेंगे सौरमंडल, मतलब सूर्य और उसके परिवार के बारे में। तो सूर्य में एक और कौन ग्रह आते हैं, जैसे कि आपका पृथ्वी, शुक्र, शनि, ये सभी ग्रह हैं। तो यहाँ पर हम क्रम से उनका नाम लिख देते हैं। सबसे पहले आता है बुध, फिर आता है शुक्र, तीसरे पे है पृथ्वी, फिर मंगल, बृहस्पति, लास्ट में नेपच्यून। तो ये क्रमबद्ध नाम है सूर्य के जो उसके ग्रह हैं। यहाँ पर मैंने आपको बता दिया, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपच्यून, जिसे कि अरुण और वरुण कहते हैं। इंग्लिश में इनके नाम बताएं तो Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून, ये इनके नाम है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात कर लेते हैं ग्रह क्या होते हैं, उपग्रह क्या होते हैं और खगोलीय पिंड क्या होते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे खगोलीय पिंड की। खगोलीय पिंड, तो खगोलीय पिंड वो होते हैं जिनकी खुद की ऊष्मा और खुद का प्रकाश होता है। तो क्या आप कह सकते हैं कि सूर्य एक खगोलीय पिंड है? तो जी हाँ, सूर्य एक खगोलीय पिंड है। क्यों? क्योंकि सूर्य की खुद की ऊष्मा होती है और खुद का प्रकाश होता है। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन में आप लिख सकते हैं सूर्य। सूर्य एक तारा भी है, ये भी आप जान लीजिए। सूर्य जो है एक पीला तारा है।
ऐसे क्वेश्चन आपको एंट्रेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं कि सूर्य क्या है, ये एक खगोलीय पिंड है, ग्रह है, तारा है, ऐसे कई ऑप्शन आपको देखने को मिलेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आपका ऑप्शन देगा खगोलीय पिंड तो ये भी सही है और ऑप्शन देगा तारा तो ये भी आपका सही है। अब हम बात कर लेते हैं ग्रह क्या होते हैं। तो सरल भाषा में हम कहें कि जो सूर्य की परिक्रमा एक निश्चित कक्षा में लगाते हों उन्हें हम ग्रह कहेंगे, और जिनका खुद का प्रकाश या खुद की ऊष्मा ना हो वो मतलब दूसरे से लेते हों। दूसरे से यहाँ पर जैसे मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ हम डायग्राम से आपको दिखाते हैं। ये है हमारा सन, ठीक है, और यहाँ पर है हमारी पृथ्वी। सन का जो लाइट है, इसका जो प्रकाश है, यह पृथ्वी की ओर जाता है। तो पृथ्वी की खुद की कोई ऊष्मा या खुद का प्रकाश नहीं होता, वो जो है सन के जरिए हम लोग तक वो पहुंचता है, ठीक है। तो ये हो गया ग्रह। यहाँ पर मैंने आपको बताया कि जिनकी खुद की कक्षा होती है, जो एक निश्चित कक्षा में घूमती हैं और जो है सूर्य के चक्कर लगाती हैं, उन्हें हम कहते हैं ग्रह। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, वो मैं आपको बता दूं पृथ्वी के बारे में कुछ विशेषताएं कि जितने भी मैंने आपको ग्रह बताए कि सौरमंडल के टोटल आठ ग्रह होते हैं, पर जीवन जीने योग्य कौन सा ग्रह है? ओनली पृथ्वी है, ठीक है, मात्र पृथ्वी है जहाँ पर हमें ऑक्सीजन उपलब्ध है और यहाँ पे योग्य मतलब वायु है, पर्यावरण है रहने के लिए मानव के लिए। तो इसलिए पृथ्वी को जो है एक कह सकते हैं गोल्डन जोन माना जाता है, क्योंकि यहाँ इंसान रह सकते हैं, ठीक है। और इसे नीला ग्रह भी कहते हैं। नीला ग्रह इसे क्यों कहते हैं? क्योंकि पृथ्वी पर काफ़ी ज़्यादा मात्रा में पानी है, ऊपर से देखने पर यह पूरी सुंदर से एकदम नीली तरह से दिखाई देती है, इसलिए इसे नीला ग्रह कहते हैं। ये पहला फैक्ट हो गया। अब हम बात करेंगे कि पृथ्वी की जुड़वा बहन किसको कहा जाता है, जुड़वा बहन सिस्टर किसे कहा जाता है? वो कहा जाता है शुक्र को। शुक्र एक बहुत ही चमकीला ग्रह है, ठीक है। तो ये भी आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है, तो आपका ऑप्शन जो होगा, राइट ऑप्शन होगा, वो होगा शुक्र। यहाँ पर हमने दो चीज़ें याद कर ली कि पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है और पृथ्वी का जो जुड़वा बहन है वो कहा जाता है शुक्र को। शुक्र से हमने क्या याद रखा कि शुक्र जो है एक बहुत ही चमकीला तारा है।
चमकीला तारा या फिर भोर का तारा, ये भी आप सुनते होंगे कि भोर का तारा सबसे चमकीला तारा, ऐसा शुक्र को कहा जाता है। ग्रह से काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपके एंट्रेंस एग्जाम में कैसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे ये हम आगे डिस्कस करेंगे। दोस्तों ये हमारा छोटा सा डेमो वीडियो है, इसके माध्यम से आपको यही बताना है कि पेड कोर्स में आपको कैसे क्लासेस अवेलेबल होंगी। आपकी डेली क्लासेस चलेंगी, तो इसके बाद रिकॉर्डेड क्लासेस भी होंगी और मैंने कई वीडियो में आपको बताया है कि इससे आपको क्या क्या फ़ायदे मिलेंगे। चलिए अब हम बात कर लेते हैं बुध के बारे में। बुध से आपको क्या याद रखना है कि ये सूर्य से सबसे नज़दीक का ग्रह है। सूर्य से सबसे नज़दीक का ग्रह क्या है? बुध है। यहाँ पर हम लिख देते हैं सबसे नज़दीक, और ये बहुत ही छोटा भी है, सबसे छोटा और सबसे नज़दीक भी। आगे बढ़ते हैं, बुध के बाद शुक्र। तो शुक्र के बारे में हमने बताया इसे भोर का तारा भी कहते हैं। पृथ्वी पर हमने बात की, यहाँ पे जीवन जो है जीने योग्य है, यहाँ पर पर्यावरण और सभी चीज़ें काफ़ी अच्छी है, तो मानव सिर्फ पृथ्वी पर ही अपना जीवन निर्वहन कर सकता है। इसे नीला ग्रह भी कहा जाता है। बृहस्पति के बारे में जानते हैं, बृहस्पति भी काफ़ी बड़ा ग्रह है और इसके कई उपग्रह हैं, पर अभी हाल ही में ऐसा न्यूज़ आया था कि अब जो है सबसे ज़्यादा ग्रह शनि पर हैं, उपग्रह। ठीक है, तो ये भी आप ध्यान दीजिएगा, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। ये अभी हाल की न्यूज़ है कि सबसे ज़्यादा उपग्रह किसके पाए गए? शनि के पाए गए। चलिए दोस्तों अब आगे, तो दोस्तों हमने यहाँ पर आपको पृथ्वी से रिलेटेड कई जानकारियाँ दी, वहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में बात की। अब हम बात करते हैं उपग्रह के बारे में। उपग्रह में केवल आपको ये याद रखना है कि पृथ्वी का मात्र एक प्राकृतिक उपग्रह है, एक प्राकृतिक उपग्रह।
इसका आंसर क्या आएगा? चंद्रमा। चंद्रमा जो है पृथ्वी का गोल चक्कर लगाता है और यह जो है पृथ्वी का एक प्राकृतिक उपग्रह है। चंद्रमा से रिलेटेड भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है पूर्णिमा और अमावस्या के बारे में, तो कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि पूर्णिमा किसे कहा जाता है और अमावस्या किसे कहा जाता है। ये आपका आज का होमवर्क है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ग्रह के बारे में जब हम आपको बता रहे थे उसमें हमने आपको बताया था कि सौरमंडल में अब आठ ग्रह हैं। तो नौवां ग्रह क्या था? प्लूटो, जिसे कि अब उपग्रह की सॉरी ग्रह की श्रेणी में नहीं रखा गया प्लूटो। वो क्यों? तो सबसे पहले प्लूटो बहुत ही ज़्यादा छोटा ग्रह है और यह दूसरी कक्षा भी काटता था। जैसा हमने आपको बताया कि लास्ट का जो सबसे ग्रह है नेपच्यून है, तो नेपच्यून की कक्षा को प्लूटो काटता था। और ग्रह का जो हमने परिभाषा आपको बताया था उसमें हमने बताया कि जिसकी खुद की कक्षा होती हो वो एक निश्चित कक्षा में जो है राउंड करता हो, पर प्लूटो जो है वो दूसरे की कक्षा में भी चला जाता था, ठीक है, ऐसे इसलिए प्लूटो को ग्रह की श्रेणी से हटा दिया गया और इसे किस श्रेणी में रखा गया? बौना ग्रह में, बौना ग्रह। और इसे बौने ग्रह की श्रेणी में कब रखा गया था? वर्ष दो हज़ार छह में। तो इन चीज़ों का आप ध्यान दीजिएगा कि प्लूटो को किस श्रेणी में रखा गया है, बौने ग्रह की श्रेणी में रखा गया है। तो दोस्तों इसी तरह के डेमो वीडियो आपको आगे उपलब्ध होंगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है और आप तैयारी करना चाहते हैं ENTRANCE एग्जाम ट्वेंटी ट्वेंटी वन की, तो आप हमारे पेड कोर्स से जुड़ सकते हैं। पेड कोर्स से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से जाकर आप हमें पेमेंट कर सकते हैं और हमारे इस कोर्स से जुड़ सकते हैं। तो वहां जाए और जल्दी से पेमेंट करें और हमारे सुपर हंड्रेड बैच में जुड़ जाए। दोस्तों अभी सुपर हंड्रेड बैच पे डिस्काउंट चल रहा है, फिफ्टी परसेंट ऑफ है, तो जल्दी से जल्दी इससे जुड़िए और अपने दोस्तों को भी जोड़िए। दोस्तों I hope आपकी जो है आज इस वीडियो में आपको समझ में आया होगा कि गैलेक्सी क्या होती है, ब्रह्मांड क्या होता है, ग्रह, उपग्रह, खगोलीय पिंड, इन सभी के बारे में हमने डिस्कस किया था। आगे आने वाली वीडियो में भी हम ऐसे ही पढ़ेंगे। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करना ना भूलिएगा। इंडिया एजुकेशन हब के सोशल मीडिया से अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम के लिंक दिए हुए हैं, वहां से जाकर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए।